Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं BHEL के बारे में, यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के बारे में, ठीक है। तो इनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं और ये कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और ये सारी चीज़ें जो गवर्नमेंट कंपनीज होती है वहाँ पर ये सारे सिंबल्स आपको नज़र आएंगे, हमारा तिरंगा नज़र आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें उसी कंपनी पे होती है जो गवर्नमेंट कंपनीज होती है। और यहाँ पर ये गवर्नमेंट कंपनी कितना बेनिफिट, अ, इन्वेस्टर को देती है, इसका परफॉर्मेंस किस तरीके से चलता है, सारी चीज़ें देखेंगे। और इसके बिजनेसेस कैसे है, तो यहाँ पर ये बिजनेसेस भी देख लेते हैं और थोड़ी डिटेल यहाँ पर वेबसाइट पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आप इनके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज देख लो। तो BHEL करती क्या है, तो ये लार्जेस्ट इंजीनियरिंग कंपनी है, ठीक है। तो लार्जेस्ट इंजीनियरिंग है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये कौन से सेक्टर में है, तो यहाँ पर इंजीनियरिंग, लार्जेस्ट इंजीनियरिंग है and manufacturing companies of kind of India, engage in design, engineering, construction, testing, commission and servicing wide range of product and services with 180 product offering to meet ever growing needs to the core sector of economy. और ये कौन से कौन से, अ, सेक्टर के प्रोडक्ट्स ये बनाती है, तो ये सारे चीज़ें जो ये सेक्टर्स में लगती है, ठीक है। तो सब में ये इंफ्रा में हो या ये सारी चीज़ें ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, बनाती है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक चीज़ें ये कंपनी बनाती है और ये कंपनी का मेन बिजनेस है। तो और भी चीज़ें आपको ये कंपनी के बारे में इसके वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आप कम्प्लीटली और भी चीज़ें जानना है तो पूरा आप वेबसाइट देख सकते हो। और मैं आपको अभी इसका स्क्रीनर पे फंडामेंटल चीज़ें दिखा देता हूँ कि फंडामेंटली ये कंपनी कैसी है, क्योंकि हर कोई इन्वेस्टमेंट उसके फंडामेंटल बेस पे ही करना पसंद करता है कि उसमें इन्वेस्ट करके उनको फ़ायदा कितना होगा या प्रॉफिट होगा नहीं होगा। तो इन्वेस्टमेंट के हिसाब से कंपनी कैसी है, तो ये चीज़ें हमको स्क्रीनर पे नज़र आएगी। तो स्क्रीनर पे देखो यहाँ पर BHEL का भाव अभी चल रहा है यहाँ पर 61 का, ठीक है, 61 का भाव है। और मार्केट कैपिटल देखो इक्कीस हज़ार करोड़, साढ़े इक्कीस हज़ार करोड़ की है, इक्कीस हज़ार चार सौ करोड़ की कंपनी है ये। और ये इसने 41 का लो मारा है, 77 का हाई मारा है। तो अभी लो से भी, अ, ऊपर ही है और हाई से थोड़ा नीचे ही है, ठीक है। तो ठीक है, ये बाकी जो चीज़ें यहाँ पर नज़र आ रही है। और यहाँ पर इसका पी थोड़ा महंगा नज़र आ रहा है, ठीक है, तीस का पी आ रहा है, तो ये सेक्टर के हिसाब से थोड़ा महंगा है ये। और बुक वैल्यू अच्छा है, डिविडेंड भी आधा टक्का तक दे देती है, दो रुपये का फेस वैल्यू आ रहा है, आर ओ ई काफ़ी कम है, एक डेढ़ टक्का रिटर्न ऑन इक्विटी करती है कंपनी, और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी दो तीन टक्का का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, तो काफ़ी ख़राब है ये, ये चीज़ें ख़राब है इसके अंदर। और साल के यहाँ पर ग्राफ्स देखेंगे तो देखो हाई से काफ़ी ये डाउन आया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर एक लो मारा था, यहाँ पर एक लो मारा था, और कितना हाई था यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। तो लगभग यहाँ पर वो 74 का जो हाई है, इसने 18 अक्टूबर 2021 में ये हाई मारा और वहाँ से ये शेयर यहाँ आया और यहाँ पर ये 44 का जो भाव नज़र आ रहा है, ठीक है, यहाँ तक आया था 44, और 44 के बाद यहाँ पर और एक बार नीचे आया था तो 42, तो ये ज़्यादा बड़ा लो है इसका, ठीक है। तो वहाँ से यहाँ तक ये भाव गिरा था इसका, और ये 42 कब मारा इसने, 20 जून 2022 को। तो वहाँ से बाद में देखो जिसने इन्वेस्ट किया उसको थोड़ा बहुत फ़ायदा दे दिया इसने। और ये प्राइस कितना आया था यहाँ पर देख सकते हो, ये 64 का प्राइस इसने फ़िलहाल ये हाई दिया था, फिर से ये डाउन आया, तो अप एंड डाउन काफ़ी करता है ये शेयर, ठीक है। तो और तीन साल के हिसाब से अगर रिटर्न्स देखेंगे तो तीन साल में देखो किस तरीके के रिटर्न दिए हैं, तो तीन साल में भी काफ़ी गिरावट हमको देखने मिली थी। और ये शेयर का भाव देखो तीन साल पहले, मतलब ये लगभग 2020 में बीस रुपये के शेयर का भाव था, ये 27 मार्च को बीस रुपये के भाव पे मिल रहा था, और वहाँ से ये फिर बाद में बढ़ा, तो देखो जिसने इन्वेस्ट किया बीस रुपये का शेयर 76 हो गया, ठीक है। तो तीन गुना साढ़े तीन गुना तो ये शेयर ने रिटर्न्स दिए हैं जो बीस रुपये में जिसने ख़रीदा। फिर उसके बाद थोड़ा बहुत करेक्ट हुआ, लेकिन अभी भी फिर भी सही भाव पे चल रहा है, इतना डाउन नहीं है। तो सही भाव पे कभी ख़रीदना चाहिए जब डाउन पे मिले, तो बीस रुपये पे जिसने ख़रीदा उनके लिए काफ़ी इसने फ़ायदा करके दिया। ये जस्ट शॉर्ट टर्म के रिटर्न्स के लिए है, ये लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, ठीक है। तो फिलहाल ये शॉर्ट में अच्छा खासा इसने रिटर्न दे चुका है। और पाँच साल से जो इन्वेस्टेड है उनका देखो क्या हाल हुआ है, तो उनको ये शेयर कितने भाव पे मिल रहा था यहाँ पर आप देख सकते हो, लगभग ये 103 के भाव पे उन्होंने इन्वेस्ट किया, जो भी 2018 में इन्वेस्टेड थे 103 का भाव था 25 जनवरी 2018 के टाइम पे, वहाँ से शेयर का भाव देखो बीस रुपया हो गया था। तो ये होता है ये बीस रुपये का हमने जो देखा, ठीक है, वहाँ से ये इतना ये मार्च में गिर गया था कोविड के वजह से, तो सौ रुपये का शेयर भी बीस रुपये हो जाता है, यानी आपका पूरा एटी परसेंट आपका गायब हो जाता है। तो उसके बाद फिर से वो रिवर्स आ जाता है। लेकिन यहाँ पे जिसने ख़रीदा उनके लिए लॉस है, लेकिन यहाँ पे ख़रीदा उनके लिए प्रॉफिट होता है। तो इसीलिए किसी को पता नहीं होता है कि कौन सा डाउन जाएगा कौन सा अप जाएगा। तो हमेशा अच्छे शेयर्स डाउन पे ख़रीदना चाहिए और सारी चीज़ें देखनी चाहिए मार्केट में। और ये गिरते ही जा रहा था, काफ़ी टाइम से गिर रहा था, यहाँ पर 2018 से तो 20 तक तो गिर ही रहा था, ठीक है। और अगर हम 10 साल की बात करेंगे तो 10 साल में देखो शेयर का भाव किस तरीके का था, तो 10 साल में ये शेयर लगभग यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हो ये 194 के भाव पे एक टाइम पे मिला करता था ये शेयर। 10 साल पहले की बात है, 2015 की बात है, ठीक है। तो 10 साल कंप्लीट हुए नहीं है, फिर भी 2015 से अभी तक ये 194 का ये शेयर हुआ करता था। वहाँ से शेयर ने देखो काफ़ी यहाँ पर डाउन साइड दिखाया, लेकिन उससे पहले 2015 पे ये हाई था और वो हाई से यहाँ पर देखो समझ लो कि 200 का शेयर आपका 20 रुपये हो जाता है, यानी 90 परसेंट आपका पूरा कैपिटल गायब हो सकता है। तो कितनी भी अच्छी ये गवर्नमेंट कंपनी हो, कुछ भी हो, तो ये इन्वेस्टर का लॉस होता है। वो टाइम पे कोई BHEL लो, भेल लो शेयर, ऐसा टीवी पे अगर हम देखते हैं तो वो चीज़ें फटाक से ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी ले लेते हैं, दस हज़ार लो, पाँच हज़ार लो, कितनी भी क्वांटिटीज़ इस तरीके से ले लेते हैं, या इवन हज़ार भी क्वांटिटीज़ ले लेते हैं, तो उनका तो पूरे पैसे की बर्बादी हो जाती। इसीलिए शेयर मार्केट बर्बाद है, नाम ख़राब है उसका, ठीक है। लेकिन कमाने वाले चार पाँच टक्का दस टक्का लोग ही कमाते हैं, जैसे पाँच टक्का ही मोस्ट ऑफ लोग अच्छे से कमा लेते हैं, बाकी सब लॉस ही करते हैं, ठीक है। और इसीलिए सही भाव पे रहना अच्छा होता है और बाकी सारी चीज़ें देखना ये आपका काम होना चाहिए, सभी चीज़ें अच्छे से जानना, ठीक है। और मैक्स की बात करेंगे तो मैक्स में देखो ये शेयर का भाव एक टाइम पे कितना था, यहाँ पर आप देख लो, ये इसका जो हाई है यहाँ पर लगभग 369 का भाव एक टाइम पे था ये शेयर में। 369 2007 में ये शेयर का भाव था, वहाँ से ये सबसे ज़्यादा लो मार्च में ही मारा था बीस रुपये का, जो यहाँ पर है। तो वहाँ से यहाँ तक देखो शेयर ने कितना बर्बाद कर दिया, तीन सौ साढ़े तीन सौ के ऊपर का ये शेयर कितना बुरा हाल कर सकता है। ये है शेयर मार्केट की रियलिटी और यही चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। और सोचो कि ये शेयर इतना गया था फिर इतना डाउन आया तो ये फिर से आज नहीं तो कल जाएगा, ये सब लोग सोचते हैं, ठीक है। एक टाइम पे ऐसा था, लेकिन यहाँ से इतना बुरा हुआ है फिर से यहाँ आने के लिए, क्योंकि गिरना गिरता है तो काफ़ी स्पीड में गिरता है, लेकिन बढ़ना है तो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है किसी भी शेयर के लिए बढ़ने के लिए। तो देखो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाएगा अगर ये शेयर आगे नहीं बढ़ता है तो। लेकिन यहाँ पर देखो 2007 से ये शेयर का ये बुरा हाल है, इतना अच्छा था, फिर आठ में जो मंदी आई वहाँ से ये गिरा और उसके बाद फिर से अप हुआ, फिर लेकिन यहाँ अप जाने के बाद फिर से तो ये गिरते ही गया। तो फ़िलहाल ये इसके सेल्स देखेंगे, उससे आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि खराबी कहाँ पर है, ठीक है। तो मैक्स में भी हमने देख लिया कि किस तरीके से परफॉर्म कर चुका है ये। और प्रॉज एंड कॉन्स की बात करेंगे तो देखो पॉजिटिव इसका बुक वैल्यू एक चीज़ है जो पॉजिटिव है, और इसका डेटर्स डेज इम्प्रूव हो रहे हैं, 86 डेज से 52 डेज पर आ गए डेटर्स डेज, तो ये अच्छी बात होती है, पेमेंट इनको टाइम टू टाइम मिल जाते हैं। और यहाँ पर जो इसके सेल्स है ये ख़राब है। देखो ग्रोथ, जो सेल्स का ग्रोथ है ना ख़राब है, माइनस में चल रहा है ग्रोथ, ठीक है। तो मतलब गिरावट, सेल में गिरावट हमको देखने मिल रही है पाँच साल के हिसाब से। और यहाँ पर लो रिटर्न ऑन इक्विटी बता रहा है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी ख़राब है, जो तीन साल के हिसाब से माइनस साढ़े चार परसेंट का यहाँ पर तीन साल के हिसाब से ये लो रिटर्न ऑन इक्विटी चल रहा है। लाइबिलिटी भी है छः हज़ार आठ सौ करोड़ की, चार सौ पंद्रह करोड़ का अदर इनकम है। तो अदर इनकम को मोस्ट ऑफ नेगेटिव में माना जाता है, क्योंकि अदर इनकम कभी होगा कभी लॉस भी करता है। तो ये चीज़ें मैंने मेरे वीडियोस में दिखाई भी है कि लॉस भी होता है अदर इनकम में, तो मोस्ट ऑफ इसको नेगेटिव ही माना जाता है। और यहाँ पर ये छठे नंबर पे आ रही है क्योंकि इसका मार्केट कैपिटल की वजह से यहाँ पर आपको ये सिक्स नंबर पे इसके कंपैरिजन कंपनीज़ के साथ, ठीक है, सबसे टॉप पे इसमें आ रही है ये सेक्टर के अंदर कैपिटल गुड और इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट के अंदर सीमेंस कंपनी है, ये टॉप पे है जो 97,000 करोड़ का मार्केट कैपिटल होल्ड करती है और ये 21,000 करोड़ का मार्केट कैपिटल है। तो ये इसमें देखो ये बाकी जो है प्राइवेट कंपनीज़ या पब्लिक सेक्टर नहीं है, प्राइवेट सेक्टर कंपनीज़ है, तो उनका ग्रोथ काफ़ी अच्छा होता है इन कंपनियों से, पब्लिक सेक्टर से, ठीक है। और यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये जो इसके सेल्स है 2019 के और 2022 के 4500 करोड़ था और यहाँ पर 4600 करोड़। तो देखो दो तीन साल में कोई ज़्यादा इंप्रूवमेंट यहाँ पर नज़र नहीं आई है। ऑपरेटिंग यहाँ पर लॉस हो गया था कंपनी को, यहाँ पर भी लॉस कर रही है। यहाँ पर ज़्यादा लॉस था 270 का, यहाँ पर 170 का, तो लॉस तो कंपनी कर ही रही है, ठीक है, क्योंकि ये एक्सपेंसेस ज़्यादा कर रही है कंपनी, 4800 4800, तो एक्सपेंसेस पे कंट्रोल नहीं है। और यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी माइनस में ही है, ठीक है, छः परसेंट माइनस में था प्रॉफिट मार्जिन, यहाँ पर भी चार परसेंट माइनस में। तो ग्रोथ कहाँ से करेगी कंपनी? यहाँ पर तो देखो ज़्यादा से ज़्यादा लॉस किया जून में, एक हज़ार करोड़ का तो कंपनी ने लॉस ही बुक किया, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो कि तीन हज़ार करोड़ का एक्सपेंस हो रहा है और दो हज़ार करोड़ के आसपास का कंपनी सेल कर रही है। तो एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रहे हैं कंपनी के, इस वजह से लॉस कंपनी ज़्यादा कर रही है। और नेट यहाँ पर ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको लॉस में ही रिजल्ट्स नज़र आएंगे। यहाँ पर देखो 1500 करोड़, 800, 900 करोड़, 550 करोड़, 200 करोड़, 1000 करोड़। तो कंपनी लॉस करने वाली कंपनी आपका फ़ायदा कैसे करेगी ये भी आप सोच लेना। शॉर्ट टर्म में कर लेगी, छोटा सा एक मूवमेंट आ जाएगा दस परसेंट, पाँच परसेंट, बीस परसेंट का, वो मूवमेंट के लिए आप अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहो तो ये अच्छी बात है। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखो ये इस तरीके का परफॉर्मेंस रहेगा तो किस त-, क्यों आपको प्रॉफिट होगा, क्योंकि कंपनी खुद प्रॉफिट नहीं कर रही तो आपका प्रॉफिट कहाँ से निकलेगा, ठीक है। तो और सेल्स की बात करेंगे तो देखो 2011 में फोर्टी टू थाउजेंड करोड़, साढ़े बयालीस करोड़ का कंपनी यहाँ पर सेल कर रही थी 2011 में। और अभी देखो फिलहाल 21-22 करोड़ का कंपनी का सेल चल रहा है, ये मार्च के सेल है और ये 12 मंथ लास्ट 12 मंथ के सेल्स है। तो यहाँ पर ये देख लो कि ये कंपनी का आधा हो गया है सेल, सेल्स आधे हो गए 2011 से 22 तक। 11 साल के अंदर कंपनी के सेल ही गिरावट में देखने मिल रहे, तो उसमें अच्छी बात कैसी हो सकती है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लमेटिक है कि कोई कंपनी के सेल बढ़ते जाने चाहिए लेकिन गिरते नहीं जाने चाहिए, तो सेल्स में गिरावट हमको देखने मिल रही है, तो ये चीज़ भी ख़राब है। इसके अंदर एक्सपेंसेस भी थोड़ा स्टार्टिंग में कंट्रोल में थे, ठीक है, तो इस वजह से मार्जिन भी 20% 21% ले रही थी कंपनी। यहाँ से थोड़ी ख़राबी हमको देखने मिली, 2016 से 5% माइनस में हो गया, क्योंकि यहाँ पर 26 करोड़ का छब्बीस हज़ार करोड़ का कंपनी ने एक्सपेंस किया, पच्चीस हज़ार करोड़ का कंपनी ने सेल किया, तो यहाँ पर 1300 करोड़ का कंपनी का लॉस यहाँ पर नज़र आ रहा है। फिर यहाँ पर छोटा मोटा यहाँ पर मार्जिन मिला कंपनी को, प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पर देखो माइनस में, ये दो माइनस में चले गए और यहाँ पर 4-5% का प्रॉफिट मार्जिन पे चल रहा है। तो प्रॉफिट मार्जिन कम क्यों है, एक्सपेंसेस ज़्यादा है, खर्चे ज़्यादा है, सेल्स का सेल्स इतना है तो इक्कीस हज़ार का इक्कीस हज़ार करोड़ का सेल कर रही है, बीस हज़ार करोड़ का तो खर्चा ही कर रही है कंपनी, तो बचा कितना 800 करोड़। तो 800 करोड़ मतलब 4% 5% का कंपनी यहाँ पर प्रॉफिट मार्जिन ले रही है। उसमें से भी बाकी चीज़ें भी माइनस हो जाती है, जैसे ये इंटरेस्ट माइनस हो जाता है, डेप्रिसिएशन और ये प्रॉफिट का ये टैक्स वैक्स भी माइनस हो जाता है, जो गवर्नमेंट को 5 टका टैक्स भी माइनस हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें माइनस होने के बाद कंपनी का यहाँ पर प्रॉफिट देखो, फिलहाल तो मार्च में प्रॉफिट किया कंपनी ने, ठीक है, क्योंकि अदर इनकम भी हुआ कंपनी को 405 करोड़ का तो इनकम हुआ, एक्स्ट्रा इनकम, उसकी वजह से समझ लो ये प्रॉफिट हुआ। ये नहीं होता तो कंपनी को प्रॉफिट नहीं होता, तो ये इसकी वजह से हुआ है अदर इनकम। तो अदर इनकम पे ज़्यादा डिपेंडेंसी तो होनी नहीं चाहिए किसी भी कंपनी की, ठीक है। अगर चलो ये कंपनी के अंदर आप यहाँ पर सोच लो, समझ लो कि आप 10 साल से इन्वेस्टेड रहते तो 9 टक्का या 10 टक्के के आसपास आपको हर साल की गिरावट आपको देखने मिलती। आप यहाँ पर लॉस में ही होते 10 साल से इन्वेस्ट करते। 5 साल से भी इन्वेस्ट करते तो 6% के हिसाब से आप गिरावट में मिलता आपको, पोर्टफोलियो आपका लॉस में ही रहते 5 साल से भी रहते। जस्ट 3 साल में इन्वेस्ट करते तो 3 साल से थोड़ा बहुत 11% हर साल के हिसाब से आपको अच्छे रिटर्न्स मिल जाते 3 साल के हिसाब से, ठीक है। एक साल में भी 17% का लॉस आपको देखने मिलता। तो ये इसने लॉन्ग टर्म में तो दिया ही नहीं अच्छे रिटर्न्स, तो लॉन्ग टर्म इसका ख़राब ही शेयर है ये, ठीक है। और बैलेंस शीट की बात करेंगे तो बैलेंस शीट में देख लो कंपनी का जो इसका रिजर्व है उन्नीस हज़ार साढ़े उन्नीस हज़ार करोड़ से यहाँ पर पच्चीस हज़ार करोड़ करोड़ तक कंपनी का रिजर्व में पैसा है, तो रिजर्व अच्छा है, ठीक है। पहले और भी ज़्यादा था, रिजर्व थोड़ा कम किया है कंपनी का, ठीक है, फिर भी पच्चीस हज़ार करोड़ तक रिजर्व में है। और बोरोविंग देखो ढाई सौ करोड़ का कंपनी पे कर्जा था, अभी देखो चार हज़ार आठ सौ करोड़ का कंपनी पर कर्जा है। चार हज़ार नौ सौ था दो हज़ार इक्कीस में, लेकिन अभी थोड़ा कंपनी ने कर्जा कम किया है, थोड़ा सा कम हुआ है, तो ठीक ठाक है ये, लेकिन कर्जा है कंपनी पे और गवर्नमेंट कंपनी है तो घर कर्जे का इतना टेंशन कंपनी लेगी नहीं, ठीक है। और यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो देखो यहाँ पर शेयर होल्डिंग जो है गवर्नमेंट की फिक्स है, प्रमोटर की फिक्स है, 63.17% का यहाँ पर उनकी होल्डिंग है, शेयर होल्डिंग है। और फॉरेन के इन्वेस्टर यहाँ पर देखो 11% थे तो वो 4% पे आगे आकर रुके, यानी देखो 4% से थोड़ा गवर्नमेंट ने फिर से फॉरेन के इन्वेस्टर ने, एफ I ने फिर से इसमें इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है और उनका इन्वेस्टमेंट देखो 4.22% का यहाँ पर ये शेयर होल्डिंग उनकी है। तो फॉरेन के इन्वेस्टर्स का भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट अच्छा है। और 19% के डी I पहले 2019 में थे, अभी बारह टका वो रह गए, साढ़े बारह टका उनकी इन्वेस्टमेंट है। छः परसेंट पब्लिक का इन्वेस्टमेंट था, अभी बीस परसेंट। पब्लिक ऐसे शेयर्स में ज़्यादा इन्वेस्टेड रहती है जहाँ पर लॉस ज़्यादा हो, और बाद में बोलती है कि लॉस क्यों होता है पता नहीं चलता उनको, ठीक है। तो मेन होता है कि पब्लिक ही लॉस को अट्रैक्ट करती है, इसीलिए उनको लॉस होता है। प्रॉफिट की तरफ नहीं जाते, प्रॉफिटेबल कंपनीज़ की तरफ नहीं जाना पसंद करते, इसीलिए वो प्रॉफिट नहीं करते, ठीक है। तो मेजॉरिटी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ऐसे वो ज़्यादा रिस्क लेते हैं ऐसे शेयर्स में। तो मोस्ट ऑफ आपको फंडामेंटली जो स्ट्रांग है शेयर या उसके परफॉर्मेंस अच्छे हैं, जो सालों सालों से अच्छा सा रिटर्न दे रहे हैं, सी ए जी आर जिसका अच्छा है, ये सारी चीज़ें अगर किसी कंपनी में अच्छी मिल रही वही कंपनी में इन्वेस्ट करो तो फ़ायदा होगा। कंपनी खुद फ़ायदे में रहेगी तो आपका भी फ़ायदा होगा, कंपनी खुद लॉस में रहेगी तो आपका फ़ायदा कहाँ से होगा। तो इम्पोर्टेंट है फ़ायदा करने वाली कंपनी खुद का फ़ायदा होगा तो ही इन्वेस्टर का फ़ायदा होगा, ठीक है। तो ऐसी कंपनी में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। और यही मेरा कहना है कि ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो कोई अच्छा नज़र नहीं आ रहा है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये शेयर ख़राब है। और शॉर्ट टर्म में देखो छोटे मोटे रिटर्न्स के लिए कोई भी शेयर चल जाता है, कि पेनी स्टॉक चल जाता है, तो कोई भी शेयर चल सकता है, ठीक है। तो इसके लिए शॉर्ट टर्म में देखो पाँच टका, दस टका, बीस टका की मूवमेंट के लिए कोई भी करना है तो कोई भी शेयर चल जाता है, ठीक है। अप एंड डाउन तो काफ़ी हर एक शेयर करता है, लेकिन जो अगर आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से चलना है तो कभी भी अच्छे स्टॉक को ही चुनना चाहिए, शॉर्ट टर्म में कोई भी शेयर चल सकता है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.